भारत माता की भारत माता की भारत माता की दो दिन पहले मैं बना रस्में था वहाँ जो माहोल बना जिस प्रकार चे काशी वासियों ने लोग तंत्र का उच्छों बनाया और स्वाबाविक है कि प्रधान मंत्री वहाँ नामांग कंडरे ने गए थे तो जरा बिडिया वालों का भी ध्यान जादा रहता है लेकिन सवाल काशी का नहीं है हिंदुस्तान के हर कौने में कन्या कुमारी से कश्मीर तक और अटक से कटक तक सब दूर यही उमंग है यही उत्सव है और लोग तंत्र की क्या ताकत है उस पर दुनिया का ध्यान गया है और मैं पहली बार देख रहा हूं कि दुनिया के अख़बारों में पहले पेड़ पर भारत के लोग तंत्र के उत्सव की खबरें चाई हुई है भारत के भाई आप का आप बैठिये और एक बार भी खड़े नहीं होंगे आप भारत की पहचान भारत का महत्माएं दुनिया के लिए भी कितना महत्व रखता है इसका यह परिचाए है दुनिया देख रही है कि जनता जनारदन का आशिरवाद भारती जनता पार्टी एंडिये हमारे सभी साथियों पर है और जहां भी जाते हैं एक ही स्वर सुनाई देता है एक की नारा गुंज रहा है एक की संकल्प चारों तरब लेकर के लोग चल रहे हैं और वो है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार भाई और भानों आखिर दुनिया को यह विश्मास कैसे है यह रातो रातो नहीं हुआ है दुनिया यह जन समर्थन देख रही है आपका प्रेम और आपका आशिरवाद आपका असने दुनिया को अचरेज कर रहा है दुनिया देख रही है कि भारत के लोगों को मोदी की गारंटी पर कितना भरोसा है कि साथियों कि मोदी की गारंटी का मतलब क्या होता है इसका ताजा उदहरान CAA कानून है और आपने देखाओगा कल ही CAA कानून के तहट सरनार्थियों को भारत की नागरिता देने का काम शुरू हो गया पहले लोट को अल्रेडी नागरिता दी गई और ये सभी भाई भेन हिंदू है सीख है बहुत है जैन है पार्सी है इसाई है और ये वो लोग है जो शरनार्थी बन करके लंबे अर्चे से हमारे देश में रह रहे हैं ये वो लोग है जो धर्म के आधार पर हुए भारत के बटवारे का शिकार हुए थे और मजा देखिए ये मातमा गांदी का नाम लेकर के सत्ता की सीडियां तो चड़ जाते हैं लेकिन मातमा गांदी के बातों को याद नहीं रखते हैं खुद मातमा गांदी ने बरोसा दिया था कि वो कभी भी भारत आ सकते हैं सत्तर वर्सों में हजारों परिवार प्रताडना जेल करके अपनी बेटियों की इज्जद बचाने के लिए अपना धर्म अपनी संस्क्रति अपनी परंपरा को बचाने के लिए मजबूरन मुसिबत के मारे भारत मा की कोख में आकर के शरण लिया लेकिन कॉंग्रेस ने इनकी कभी सूध नहीं ली क्योंकि यह कॉंग्रेस के वोट बेंक नहीं थे और यह लोग कौन है जाजातर जाजातर इतुमें मेरे दलीद भाई बैन है मेरे ओबी सी समाग के भाई बैन है मेरे पीछडे भाई बैन है और इसलिए इन पर वहां तो जुल्म हुआ ही हुआ बोट बैंक के राजनीती में धुबे हुए यहां के कॉंग्रेस की सरकारों ने भी और उनके साथियों ने भी इन पर जुल्म करने में कोई कमी नहीं रखी लेकिन यहां सपा कॉंग्रेस और इंडी गड़ बंदन वालों ने इनके साथ क्या किया इन्हों ने CAE के नाम पर ऐसा जूट का पहाड़ खड़ा कर दिया ऐसा जूट चलाया ऐसा जूट चलाया सपा कॉंग्रेस जैसे दलों ने यूपी सहीत पूरे देश को दंगों की आग में जोंकने का बड़पूर प्रयास किया आज तक ये इंडी गड़ बंदन वाले कहते हैं कि मोदी ये जो CAE लाया है ना जिस दिन मोदी जाएगा ये CAE भी जाएगा भाईयो भेनों क्या इस देश में अब कोई माय का लाल पादा हुआ है जो CAE को खतम कर सके ये देश की जंता जान गई है देश का हर नागरी जान गया है कि आप लोगोंने वोट बेंक की राजनिती करके हिंदू मुसल्मान को लड़ा लड़ा करके और सेकुलरिम के ऐसा चोला पहन लिया था कि आपकी अंदर की पापकी सच्चाई बहरने आती थी ये मोधी है जिसने आपका नकाब उतार दिया है ये आपका नकाब आप डौंजी है आप संप्रदाइक है आपने देश को साथ दसक तक संप्रदाईग की आग में जूजनेट लिए मजबूर कर दिया है कि साफ है कि मैं साफ साफ कहना चाहता हूं मेरे भाईयों बहनों कि यह मोदी की गारंटी है कि देश विदेश कहीं से भी जो भी तांकत इघटी कर दिये कर लो मैं भी मैदान में हूँ तुम भी मैदान में हूँ आप सिये नहीं मिटा पाओगे आने वाले कुछ महिनों में ही पस्चिम मंगाल से लेकर दिल्ली पंजाब तक हजारों शरनार्थी परिवार भा मा भारती की गोद में रह रहे हैं अनाद की तरह रहे हैं वो अब सम्मान के साथ रहेंगे उनके पास उनकी एक पहचान होगी वो मा भारती के बेटे कहने के हकदार हो जाएंगे हमारे उत्तर पुदेश में भी ऐसे लाखों परिवार बसे हुए जी साथियों मोदी की एक और गारंटी आज कश्मीर में भी दिख रही हैं पिछले पांच छे दसकों में कश्मीर देश के हर चुनाव का मुद्दा होता था हर चुनाव में सभी दल कश्मीर के मुद्द्यों को भुनाते थे आपने देखा होगा यह हमारे विरोधी लोग है ना उनकी बोलती बंद हो गई है उनके मुँपे ताला लग गया है और दभी जबान में उन इलाकों में जाकर के कहते हैं अरे चिंता मत करो यह मोदी भले कुछ भी चिलाता रहे यह मोदी ने भले स्रीनगर में यह चौथे चरण के समय मतदान हुआ है भाईया आपका प्यार मेरे सर आखों पर मुझे जरा बोलने दीजिए चौथे चरण में स्रीनगर में जो मतदान हुआ है चालिस साल के बाद वहाँ भारत के लोकतंत्र का उत्सों मनाया गया भारत के समिधान का गवरवगान किया गया और मतदान करके लोग गर्वन भोव कर रहे थे कि वे हिंदुस्तान के सरकार बनाने जा रहे है स्रीनगर के जीवन में बहुत बड़ा दीन था और स्रीनगर के लोगों का उत्सा है ना वो साफ दिखाता है कि अब कोई भी 370 वापिस लाकर के बोट में की राजरिती नहीं कर पाएगा आजम गड़ के यूपी के हमारे सैनिक परिवारों की माताएं बैने हमेशा चिंता में रहती थी नजाने कब कश्मीर की धर्ती पर आतंग की धमाका कर दें नजाने कब पत्थर बाजी हो जाए और नजाने कब बुरी खबर आ जाए कोई ठिकाना नहीं था लेकिन मोदी ने कश्मीर में शान्ती की गारंटी दी थी मोदी ने 370 की दवार गरा दी 370 की दिवार गिराई पहले वहाँ चुनाव आते थे तो वहरताले होती थे मतदान करने वालों को मोद की मुसिबत आ जाती थी आतंग की धमकी देते थे लेकिन इस बार सी नगर में पिछले अनेक चुनावों के रेकॉर्ड तूट गए भाईयों साथियों ऐसा काम वही कर सकता है जिसके रग रग में राष्ट्र प्रसम का संकल्प बह रहा हो आप याद करिये दज साल पहले देश में एक सामान निव्यक्ति की सुरक्षा भगवान बरोसे होती थी कभी बम दहमाके कभी आतंग कभी स्लीपर सेल कभी दंगे और आजमगड की तो पहचान ही बदल दी गई थी नजाने किस किस नाम से आजमगड को बुलाया जाता था कितना बदनाम करके छोड़ा था देश में कहीं भी दमाके होते थे तो सबसे पहले लोगों का ध्यान आजमगड की तरफ जाता था लोग आजमगड की चर्चा करते थे और तब यहां समाजवादी पार्टी की सरकार आजमगड की प्रतिष्ठा के लिए न कुछ सोचती थी न कुछ करती थी तब सपा के सहजादे आतंके समर्थन में दंगाईयों का सम्मान करते थे दमागे करने वाले आतंकियों को छोड़ा जाता था स्पीपू स्लीपर सेंस को राजनीदी का कवर दिया जाता था इसी दवये के कारां देश भर में आतंक वाद फला फुला अनेक माताओं को अपने बच्चों को बरबाद होते देखा और इन लोगां तो आज भी ऐसाई दवया है भाजी और भेनों सपा कॉंग्रेस दल दो है दल दो है लेकिन दुकान एक ही है यह जूट का जामान बेचते हैं यह तुष्टी करन का परिवारवात का और प्रस्णाचार का जामान बेचते हैं अब यह लोग तुष्टी करन की ट्रिपल डोज लेकर आये हैं एक तरफ यह लोग पिछडे दलीत आदिवासी का आरक्षन चीन कर अपने वोट बैंक को देना चाहते हैं दूसरी तरफ यह इंडी गडबंदन वाले आपकी संपत्ती का आदा हिस्सा चीन कर उसको भी अपने वोट बैंक को देना चाहते हैं और साथ ही यह लोग देश के बजेट को भी बांटना चाहते हैं बजेट का पंदरा प्रतीशत भी अब्वासीदा का सिदंग माइनोरिटी के नाम पर ही अलोट करना चाहते हैं मैं आप सब को कहना चाहता हूँ देश की एकता के लिए देश में सच्चे अर्थ में समिधान का सम्मान करने के लिए देश में चट सच्चे अर्थ में बाबा साब आम बेड करकी भावनाओं को जीने के लिए हमें ये भागला करो राज करोंगे वालों से चोकन ने रहनों की जरूर है देश को आज सबसे ज़्यादा एकता की जरूरत है सतर साल तक उन्होंने हिंदु मुसल्मान हिंदु मुसल्मान करते रहे आओ एक मन करके चले दुनिया में देश का नाम रोर्शन करकर करे रहे साथियों इद्ली गडबंदन तुस्ती करन के दल दल में पुरी तरह दस चुकी है समाजवाजी पार्टी के सिर्शनेता राम मंदिर को लेकर आए दिन गटियां बाते कर रहे कॉंग्रेस के सहजादे ने तो राम मंदिर को गालिया देने का मिशन ही चला रखा है सिर्फ वोड बैंक को खुश करने के लिए ये लोग हमारी आस्था पर चोड कर रहे है साथियों यहाँ इतनी बड़ी संख्या में हमारी माता ये बहने आई है कि मोधी आपका जीवन बैसर बनाने के लिए दिन रात एक कर रहा है आज हर गरीब को मुट्त अनाज मिल रहा है हाज हर गरीब को मुट्त अनाज मिला, पक्ता घर मिला, घर में नल, नल में जल सस्ता सिलंडर ऐसी अनेग सुजिदाएं आप तक पहुंची है क्या समाजवादी सरकार में कॉंग्रिस की सरकार में उन लोगों ने आपकी कभी चिंता की दिया उन्हें आपको अपने हाल पर छोड़ दिया तक नहीं छोड़ दिया था यह मोदी है जो आपके जीवन से हर चिंता को दूर कर रहा है अभी मोदी ने एक और बड़ा फैसला लिया है आपके घर में और यहां जितने लोग इन सब के काम आने वाला है आपकी जात में पैदा हुए है कि विरादरी में पैदा हुए है आप दनी है नहीं है पढ़े लिखे है नहीं है गाउं में रहते हैं शहर कुछ नहीं सब के सब कोगी मेरा तो मंत्र है सब का साथ सब का विक माप, दादा, दाजी, चाचा, चाची, नाना, नानी, कोई बुजूर्ग होते हैं, और 70 साल के बाद, छोटी-मोटी कोई बिमारी भी होती है, दवाई का खर्चा भी होता है, अब जो बेटा या बेटी कमाते हैं, उनके मन में यह रहता है, कि पिताजी की खिलाने-पिलामेन तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर दवाई कम हो जा जाएं, तो बेटा-बेटी चिंता में लग जाते हैं, रहे कैसे करेंगे भाई, उनके सामने प्रस्ण होता है कि बच्चों का परवरिश करें, कि भुजूर्गों को यह चिंता करें, जिम्मेवारी भी हैं, द सत्तर साल से उपर के आपके परिवार में जो भी लोग होंगे, उन सब की बिमारी में इलाज के खर्च की जिम्मेवारी मोदी की, ये मोदी की गारंटी है, गूटले की दिक्कत हो, हाट की परिशानी हो, कोई भी बिमारी हो, हड़ बुजूर्गों का इलाज होगा, और वो भी मुक्त होगा, साथियों, मोदी ने एक और योजना शुरू की है, इसमें बिजली बिल जीरो हो जाता है, बिजली बिल जीरो, इतना ही नहीं, बिजली बिल तो जीरो हो जाएगा, लेकिन बिजली इस्तेमाल करने वाला हीरो बन जाएगा, सिरम निर हुआ हीरो हो गया सा नहीं, आप भी हीरो बढ़ जाएगे, इस योजना को मैं समझाता हूँ, और अल्रेडी चालू कर दिया है मैंने, ऐसा नहीं कि चार जुन के बात करूँगा, कर दिया, योजना का नाम है पी एम सूर्यगर मुफ्त बिजली योजना, आप ओनलाइन जा करके अभी से रजिस्ट्री करवा सकते हैं, वो ऑनलाइन चालू है, योजना क्या है, मोधी आपको 75,000 रुप्या देगा, आपकी जरुवत के हिसाब से 75,000 रुप्या तक मोधी देगा, कितना, कितना, उस मैं से आप गर पर सोलर पैनल लगाएंगे, और जो सोलर की बिजली होगी, उसका आप अपने परिवार के लिए उप्योग करेंगे, और जो जादा बिजली होगी, वो योगी जी की सरकार खरीद लेगी, अब इससे, आपका बिजली का बिल तो जीरो हो जाएगा, आप बिजली बेच करके कमाई करना शुरू कर दोगे, ये काम मोधी आपके लिए कर रहा है, और आप रजिस्ट्री करवा से और उनलाइन जाएए, सारी चीज़ा अवेलेबल है, साथियों, आज भाजबा सरकार में यूपी का तेज विकास हो रहा है, मंदूरी एरपोर्ट बना है, महराजा सुहल्देव उनिवर्सिटी बनी है, किसान कल्यार के काम हो रहे हैं, लेकिन यूपी के सहजादे को इन कामों से पेट में क्यों दर्द होने लगता है, इन्हें लगता है कि इस छेत्र का विकास हो गया, तो इनकी दुकान कैसे चलेगी, आपने तो सपाके गुंडा राज के वो पुराने दिन देखे हैं, बाजार साम साथ बजे बंद हो जाते थे, माताएं बहने बाहर नहीं निकल पाती थी, पढ़ाई लिखाई तक के लिए बेटियों का निकलना मुश्किल होता था, भाज़ और बहनों, आज भाज़पा सरकार में यूपी इन सारे संकटों से बाहर निकल आया है, और योगी जी ने हाँ, दंगाईयों की, माफियाओं की, अफरन फिरोती गेंग की, मेरा जो स्वच्चता अभियान है न, योगी जी ने उत्तर प्रजेश में बराबर चलाया है, अब यूपी में तेजी से आधुनिक सेवाएं बनाई जा रही है, मुबारकपुर का साड़ी उद्योग हो, या फिर निजाबाबाद के मिट्टी के बरतन, या फिर यहां का गूड ऐसे हर उत्तर पाद को दुनिया के बाजारों तक पहुचाना हमारा लक्ष है, और इसलिए मैं वोकल फोर लोकल, वोकल फोर लोकल के मंत्र को आगे बढ़ा रहा हूँ, भाई और भेनों, आजमगड को, पुरवान चल को, देश के विकास का इंजीन बना ले के लिए, आपका वोट बहुत महत्वपूर है, अब उनका हाल देखिए, मैं अभी द्वाईरिका जी के दर्शन करने गया था, अंदर समुंद्र के अंदर जा करके, मैंने भगवान च्रीकेस ने जो द्वाईरिका जी बनाया था, द्वाईरिका नगरी बनाई थी, वहाँ अपनी स्रद्धा अर्पित करने गया था, तो ये कॉंग्रेज वाले इसकी भी मज़ा गुड़ा रहे थे, और मज़ा ये है, ये बिहार में आरजेडी वाले, अउत्तर पुदेश में सपा वाले, उनके परिवार के जो मुखिया है, वो अपने आपको यदिवाउशी कहते हैं, अरे तुम कैसे अधिवाउशी हो यार, जिसके साथ बैठते हो, वो तो भगवान सी कस्थे को गाली दे रहा है रहे, और हम युद्य अजवाउश का महत्मा देखिए, अरे मज़्य प्रदेश में, वोट के लिए नहीं, हमारा मुख्यमंत्री है मोहन यादव, यदुवाउश का महत्मा कौन समझता है, वो आप जानते हैं, भाईयों बैनों, आपको लाल गन से, हमारी बैन, नीलम सोनकर को, भारी, आगे रही है, आगे रही है, नीलम सोनकर जी को भारी बहुमत देकर समसर बेजना है, और हाँ, अबता, अबता, आजमगडवालन के पास, भोजपुरी का सादक हो, सेवक हो, निर्वा का तप और तपश्या, आप लोगन के सामने है, परिवारवादी, आपके वोड की किमत नहीं समझ सकते, आप निर्वाजी को रिकॉर्ड वोटर से विजाई बनाकर, वो रिकॉर्ड मोर्तों से चिताना, और दूसरा, बागी हम तब बगल में, बनारत में हुई है, मेरा एक और काम करिएगा, एक मतदान ज्यादा होना चाहिए, सुबेद दस मजे से पहले मतदान होना चाहिए, पुराने मत के सारे रेकॉर्ड तोड़ना चाहिए, हार पोलिंग बुच जीतना चाहिए, करेंगे, करेंगे, अच्छा मेरा एक काम करेंगे, मेरा एक काम करेंगे, जरा आप लोग बताएं तो मैं बोलू, मेरा एक काम करेंगे, सब के सब अगर हाथ उपर करके बताता है तो बताऊंगा मेरा एक काम करेंगे जरा मुझे जवाब दिजे मेरा एक काम करेंगे एक काम करना जादा से जादा परिवारों में जाना जादा से जादा लोगों को मिलना और कहना कि अपने मोदी जी आये थे और मोदी जी ने परिवार के सब को राम राम कहा है मेरा राम राम पहुंचा देंगे हर एक को मेरा राम राम पहुंचा देंगे बोले भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद कि बहुत बहुत धन्यवाद आधर्णी प्रदान मंत्री जी आपके आशिर वचन से पुरा आजम गड़ धन्य हो गया है करता हूँ भारत के स्ष्षी प्रदान मंत्री मोधी जी को जिनोंने अपना समय दे करके आज आजम गड़ लाल गन की जनता को संबोधित किया अब हर वे करता हूँ योगी आधित्रनाच जी को मंचस्नेताओं के प्रतिया वहर वे करता हूँ करता हूँ